Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज की वीडियो में वही प्रश्न है जो GROUP - डी के लिए ज़रूरी हैं। आप GROUP - डी की तैयारी कर रहे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये सभी प्रश्न GROUP - डी में पहले पूछे जा चुके हैं, तो सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। आप अगर वीडियो को पूरा देखेंगे तो ज़रूर आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, 25 लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात चार अनुपात एक है। यदि मिश्रण में 3 लीटर पानी और मिला दिया जाए तो मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा? देखिए दोस्तों, 25 लीटर का एक मिश्रण है और किस किस चीज़ का मिश्रण है? दूध और पानी का। ये जो मिश्रण है दोस्तों, ये है दूध और पानी का मिश्रण है, ठीक है। इनका रेशियो कितना है? चार अनुपात एक, चार अनुपात एक दोस्तों इनका अनुपात है। अब देखिए आपके पास टोटल मिश्रण कितना है? टोटल मिश्रण है दोस्तों आपके पास 25 लीटर का, ठीक है। ये क्या है? योग है, दूध और पानी के मिश्रण का योग है। जब आपके पास योग है तो अनुपात का भी योग कर लीजिए, 4 और 1 5। तो इस योग में अनुपात के योग से आप डिवाइड दे देंगे, कितनी बार जाएगा? 5 बार। अब 5 का मल्टीप्लाई आप 4 से कर देंगे तो कितना हो जाएगा? 20। 5 का मल्टीप्लाई 1 से कर देंगे कितना हो जाएगा? 5। तो आपको ये पता चल गया कि 25 लीटर के मिश्रण में दूध कितना है? 20 लीटर और पानी कितना है? 5 लीटर। दोनों को मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा? 25 लीटर हो जाएगा। क्लियर बात समझ में आ गई? 20 लीटर दूध है, 5 लीटर पानी है। अब आपसे कह रहा है यदि मिश्रण में 3 लीटर पानी और मिला दिया जाए तो पानी पहले से कितना है? 5। पानी हमको मिलाना कितना है? 3 लीटर और मिला देंगे पानी, ठीक है। तो अब दूध की तो कोई बात की नहीं गई है, दूध तो 20 है, पानी हमने 3 लीटर और मिला दिया तो आपका दूध तो 20 लीटर ही रहेगा, पानी कितना हो जाएगा? 5 और 3 8 लीटर हो जाएगा, ठीक है। तो आपके पास क्या कहा गया है? 3 लीटर पानी और मिला दिया जाए तो मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा? अब अनुपात कितना होगा ये आपको बताना है, ठीक है। पानी कितना हो गया? अब 8 लीटर हो गया, दूध कितना है? 20 लीटर। अनुपात बताना है तो जिस संख्या से कट के छोटा होगा उससे काट के छोटा कर लेंगे। 4 से कटेगा दोस्तों 5 बार में, 4 से कटेगा 2 बार में, पाँच अनुपाते दो, ये आपका प्रश्न का आंसर आ गया। इधर लिख देते हैं पाँच अनुपाते दो, ये क्या आ गया आपके प्रश्न का सही आंसर, क्योंकि 4 से काटेंगे पाँच, 20 को 5 बार में, 4 से काटेंगे 8 को 2 बार में, और पाँच अनुपात दो क्या आ जाएगा सही आंसर। पाँच अनुपात दो बी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का क्या आ जाएगा दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी को प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक धनराशि 3 वर्षों में साधारण ब्याज पर 815 रुपये एवं 4 वर्षों में 854 रुपये हो जाती है, वह धनराशि है।
तीन वर्ष में दोस्तों कितनी हुई राशि? तीन वर्ष में होगी आठ सौ पंद्रह, ठीक है। और चार वर्ष में दोस्तों कितनी हुई? चार वर्ष में होगी आठ सौ चौवन। क्लियर? तीन वर्ष में आठ सौ पंद्रह हुई, चार वर्ष में आठ सौ चौवन हुई, तो तीन से चार होने में एक वर्ष बढ़ा, तो एक वर्ष में राशि कितनी बढ़ गई ये आपको देख लेना है। आठ सौ पंद्रह से कितनी हो गई? आठ सौ चौवन हो गई, तो एक वर्ष में कितनी बढ़ गई? आप बोलेंगे सर थर्टी नाइन। एक वर्ष में कितनी राशि बढ़ रही है? Thirty nine. ब्याज कैसा है? साधारण ब्याज। तो ब्याज आपका साधारण है तो हर साल समान होगा। एक वर्ष में उनतालीस रुपये है तो दूसरे में भी उनतालीस होगा, तीसरे में भी उनतालीस होगा। तो एक वर्ष में कितने का ब्याज है दोस्तों? उनतालीस रुपये का ब्याज है, ठीक है। और राशि दोस्तों तीन वर्षों में कितनी हुई है? आठ सौ पंद्रह। आठ सौ पंद्रह हुई है दोस्तों तीन वर्ष में। क्लियर? तीन वर्ष में आठ सौ पंद्रह। तो देखिए ये तीन वर्ष की बात कही गई है तो आठ सौ पंद्रह में तीन वर्ष का ब्याज भी तो शामिल है। जब एक वर्ष में ब्याज उनतालीस रुपये लग रहा है तो तीन वर्ष में दोस्तों ब्याज कितना लगेगा? तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तीन ने का सत्ताईस का सात, कैरी का दो, तीन त्रिक का नौ, कैरी का दो कितना हो जाएगा? ग्यारह। जब एक वर्ष में ब्याज उनतालीस है तो तीन वर्ष में ब्याज कितना हो जाएगा? एक सौ सत्रह। तो आठ सौ पंद्रह में क्या है दोस्तों? तीन वर्ष का ब्याज शामिल है, क्योंकि तीन वर्ष में आठ सौ पंद्रह हुई है। तो जो तीन वर्ष का ब्याज है हम उसे माइनस कर देंगे एक सौ सत्रह को। जो तीन वर्ष का ब्याज है मैं आठ सौ पंद्रह में से तीन वर्ष का ब्याज माइनस कर दूंगा तो हमारा जो मूलधन था वो हमें पता चल जाएगा। तो आठ सौ पंद्रह में से एक सौ सत्रह को घटाएंगे कितना बचेगा? छः सौ अट्ठानवे। ये हमारी दोस्तों राशि है और यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा छः सौ अट्ठानवे। छः सौ अट्ठानवे दे रखा आपके सी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का क्या आ गया दोस्तों? सही आंसर आ गया। उम्मीद करता हूँ सभी को बहुत अच्छे से प्रश्न समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अरुण की मोटरसाइकिल में टंकी भर पेट्रोल दस दिन चलता है। यदि वह प्रतिदिन पच्चीस परसेंट अधिक उपयोग शुरू कर देता है तो टंकी भर पेट्रोल कितने दिन चलेगा? अरुण की मोटरसाइकिल में टंकी भर पेट्रोल दस दिन चलता है, तो मान लीजिए कि उसकी टंकी में दस लीटर तेल आता है, ठीक है, दस लीटर तेल आता है और वो कितने दिन चलता है दोस्तों? दस दिन ही चलता है, ठीक है। मतलब दस लीटर तेल दस दिन चलता है तो एक लीटर तेल कितने दिन चलेगा? आप कहेंगे सर एक दिन चलेगा। इतनी बात समझ में आई। दस लीटर तेल दस दिन चलता है तो एक दिन में एक लीटर तेल खर्च होगा, इतनी बात आपकी समझ में आए। अब आपसे कह रहा है यदि वह प्रतिदिन पच्चीस परसेंट अधिक उपयोग शुरू कर देता है। देखिए पहले दस लीटर तेल दस दिन चलता था तो एक लीटर तेल एक दिन चलेगा, ठीक है। अब यहां पर कह रहा है कि उसने पच्चीस परसेंट अधिक उपयोग शुरू कर दिया। पहले एक दिन में दोस्तों एक लीटर खर्च हो रहा था, लेकिन उसने क्या किया, पच्चीस परसेंट और एक्स्ट्रा खर्च कर दिया। एक लीटर तो आपका खर्च होगा ही होगा, प्लस आपका 25 परसेंट और एक्स्ट्रा खर्चा होगा, ठीक है। तो एक लीटर का आप 25 परसेंट निकाल लीजिए। एक लीटर का क्या निकालेंगे, 25 परसेंट, परसेंट का मतलब बटे में सौ, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा निकल के, देखिए दो जीरो हैं आपके पास, तो दो संख्या बाद दशमलव लगा दीजिए, मतलब टू फाइव दशमलव दो पाँच। तो देखिए पहले एक दिन में एक लीटर खर्च होता था, अब 25 परसेंट एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है, तो एक दिन में कितना खर्च होगा, एक लीटर तो होगा ही होगा। 25 परसेंट का मतलब है टू फाइव, पॉइंट टू फाइव और एक्स्ट्रा खर्च होगा। पॉइंट टू फाइव मतलब पहले एक लीटर खर्च हो रहा था, अब होगा सवा लीटर खर्च। एक दिन में कितना खर्च होगा, सवा लीटर। समझ में आ गई दोस्तों बात। अब आपसे कह रहा है यहां पर कि उसने 25 परसेंट अधिक उपयोग शुरू कर देता है तो टंकी भर पेट्रोल कितने दिन चलेगा। टंकी में कितना तेल आता है दोस्तों, 10 लीटर। हमने यही तो कहा था कि टंकी भी 10 लीटर की है, 10 लीटर पेट्रोल आता है, ठीक है। अब उस कितना खर्च कर रहा है, एक दशमलव दो पाँच। पहले एक दिन का खर्चा एक लीटर का था, जब से 25 परसेंट बढ़ाया तो एक दशमलव दो पाँच खर्च हो रहा है, एक दशमलव दो पाँच खर्च हो रहा है उसका, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो दशमलव हटाएंगे, दशमलव के बाद दो संख्या तो दो जीरो यहाँ लगा दीजिए, ठीक है। क्लियर हुई बात। अब 125 से आप 1000 को कटाएंगे, सीधा सीधा कितने बार में कटेगा, 8 बार में कटेगा, तो 8 दिन चलेगा आपका पेट्रोल। क्लियर हुई बात। पहले टंकी भर पेट्रोल 10 दिन चलता था, लेकिन 25 परसेंट जब से अधिक शुरू किया है तो अब 10 दिन नहीं चलेगा, अब तो सिर्फ 8 दिन चलेगा। डी ऑप्शन आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं प्रश्न आप सभी को अच्छे तरीके से दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि 35 घोड़ों के लिए 270 केजी अनाज 21 दिन के लिए पर्याप्त हो तो 28 घोड़ों के लिए 180 केजी अनाज कितने दिनों के लिए पर्याप्त होगा। देखिए दोस्तों इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, मैंने बहुत बार आपको बताया है। फॉर्मूला क्या होता है, M one D one T one पूरे का बटा डब्ल्यू वन बराबर M two D two T two पूरे का बटा होता है दोस्तों डब्ल्यू टू। ये फॉर्मूला होता है। जो संख्याएं फॉर्मूले के हिसाब से दी गई हैं फॉर्मूले के हिसाब से पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए एम का मतलब है व्यक्ति या फिर कोई मशीन या फिर कोई घोड़ा, मतलब यहाँ पर घोड़ा दिया गया है तो हम घोड़ा मानेंगे एम वन की जगह पर, ठीक है, कोई भी चीज़ हो। तो 35 घोड़े हैं तो एम की जगह क्या रखेंगे आप, 35 रखेंगे। इंटू डी का मतलब है दिन, कितने दिन की बात कही गई है, 21 की, तो 21 रखेंगे। टाइम की बात नहीं की गई तो इसे छोड़ देंगे, बटे में आ जाइए। डब्ल्यू का मतलब होता है वर्क, वर्क कितना है, 270 किलो अनाज का है, मतलब 35 घोड़े क्या करेंगे, 270 किलो अनाज कितने दिन में खाएंगे, तो जो वर्क है वो 270 है, तो वर्क रख दीजिए 270 बराबर एम टू, बाद में कितने घोड़े हैं, 28 घोड़े हैं, एन टू कितने दिनों में खाएंगे, डी टू पूछ रहा है, टाइम नहीं दिया गया छोड़ दीजिए।
डब्ल्यू टू, डब्ल्यू टू मतलब कितना है, एक सौ अस्सी के जी वर्क है। वर्क कितना है, एक सौ अस्सी के जी खाने का वर्क है। इसी को कटा के छोटा कर लीजिए, जीरो से दोस्तों जीरो कट जाएगा, नौ दूने का अठारह कटेगा, नौ तिरिक का सत्ताईस कटेगा, तीन से इक्कीस कटेगा सात बार में, दो से अट्ठाईस कटेगा चौदह बार में, सात से चौदह कटेगा दो बार में। ठीक है, यहाँ पर कितना है दोस्तों आपका पैंतीस है, बराबर कितना है दोस्तों दो है, और मल्टीप्लाई कितना है डी टू है। अब आपको इतना पता है कि कोई संख्या मल्टीप्लाई में है तो बराबर के इधर बटे में आ जाएगी, तो पैंतीस के बटे में कितना आ जाएगा दो, बराबर डी टू आपसे पूछ रहा है, डी टू निकालेंगे। अब मैं दो से काटूंगा, पैंतीस को कितनी बार में कटेगा, सत्रह बार में कटेगा, दो से सत्रह बार में चौंतीस। ठीक है, कितना बचेगा एक, एक का मतलब एक बट्टे दो। तो डी टू आपका कितना निकल के आ गया दोस्तों, देखिए पैंतीस का सीधा सीधा दो से डिवाइड करना है, आधा हो जाएगा, आधा का मतलब साढ़े सत्रह। तो डी टू का मतलब है आपसे पूछ रहा है कितने दिनों के लिए पर्याप्त होगा एक सौ अस्सी किलो अनाज, तो साढ़े सत्रह दिन के लिए पर्याप्त होगा, सत्रह सही एक बट्टे दो, ये दे रखा है सी ऑप्शन में। सी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। बात आगे समझ में। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आठ सौ अठहत्तर रुपये में किसी वस्तु को बेचने पर हुआ लाभ उसी वस्तु को छः सौ छत्तीस रुपये में बेचने पर हुई हानि के बराबर है, वस्तु का लागत मूल्य क्या है। देखिए कभी भी ऐसा प्रश्न पूछा जाए जिसमें लाभ और हानि क्या हो बराबर, जो लाभ हुआ है वो हानि के दोस्तों बराबर है, तो कभी भी ऐसा पूछ, पूछ, प्रश्न पूछा जाए जिसमें लाभ हानि बराबर हो तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़कर दो से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, तो क्या करेंगे, आठ सौ अठहत्तर प्लस छः सौ छत्तीस डिवाइडेड बाई टू, आंसर आ जाएगा। हमेशा याद रखना जिसमें लाभ और हानि बराबर कही गई हो तो दोनों मूल्यों को जोड़कर दो से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, जोड़िए दोनों को, आठ सौ अठहत्तर छः सौ छत्तीस को जोड़ेंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, आठ और छः चौदह का चार कैरी का वन। ठीक है, सात और तीन दस कैरी का वन कितना हो जाएगा ग्यारह, फिर से कैरी का वन, आठ और छः चौदह कैरी का वन कितना हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह चौदह ये निकल के आ गया। दो से करना है डिवाइड, दो से अब मैं इसको जब डिवाइड करूंगा तो कितनी बार में जाएगा, दो सत्ते चौदह, एक बचेगा ग्यारह, दो पंजे दस, एक बचेगा चौदह, दो सत्ते चौदह, तो सात सौ सत्तावन ये आपके प्रश्न का क्या आ गया दोस्तों सही आंसर, सात सौ सत्तावन, सात सौ सत्तावन, सात सौ सत्तावन डी ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है पाँच परसेंट के साधारण ब्याज पर चार वर्षों के लिए कर्ज दी गई कितनी राशि छः परसेंट साधारण ब्याज पर चार वर्षों के लिए दिए गए पाँच सौ रुपये कर्ज के बराबर राशि देगी। अच्छा प्रश्न है, साधारण ब्याज का प्रश्न है। तो देखिए साधारण ब्याज का सबसे पहले मैं यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ क्या होता है, पी आर टी पूरे का बटा दोस्तों कितना सौ। अब यहाँ पर क्या है, दो बात की गई है, दो वर्ष हैं अलग अलग, दो रेट हैं अलग अलग, तो इसे फॉर्मूले को दो बार लिखेंगे, पी आर टी पूरे का बटा दोस्तों सौ। अब यहाँ पर कितनी राशि होगी ये आपको नहीं पता भाई, कर्ज के लिए कितनी राशि होगी आपको नहीं पता, प्रिंसिपल नहीं पता, तो प्रिंसिपल इसका मतलब आपको निकालना है, तो प्रिंसिपल को ऐसे रखिए। इंटू रेट आपको पहले वाला पाँच परसेंट का है तो पाँच रखेंगे, इंटू टाइम पहले वाला चार वर्ष का है तो चार रखेंगे, और पूरे का बटा दोस्तों कितना हो जाएगा सौ बराबर। प्रिंसिपल बाद में कितना हो जाए दोस्तों, पाँच सौ रुपये की बात कही गई है तो पाँच सौ रख दीजिए। रेट कितना है बाद का छः परसेंट तो छः रखेंगे, और टाइम बाद का चार वर्ष का है तो चार रखेंगे, और पूरे का बटा यहाँ पर हो जाएगा सौ। क्लियर बात। अब यहाँ पर सौ से सौ तो ही कट जाएगा क्योंकि बराबर में है, नीचे नीचे बिल्कुल कट जाएगा। अब इसे कटाइए और क्या क्या कट सकता है आपका, इसको देखिए मैं यहाँ पर कटाऊंगा, चार से सीधा सीधा ये चार भी कट जाएगा, ठीक है। पाँच से कटाऊंगा दोस्तों, पाँच से कट जाएगा पाँच सौ सौ बार में। क्लियर। अब देखिए सौ का मल्टीप्लाई छः से होगा, इधर तो सिर्फ पी बचा कुछ नहीं बचा, बराबर। सौ का मल्टीप्लाई छः से होगा तो कितना हो जाएगा छः सौ। तो प्रिंसिपल दोस्तों आपका कितना आ गया, छः सौ रुपये आ गया। यह आपका आंसर है छः सौ। पहले ऑप्शन में दे रखा है, पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। उम्मीद करता हूं किसी को कोई डाउट नहीं होगा, सभी प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आगे होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके लिए जरूर पहुंचे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।